तो गाइज आज हम गुम रहे कनाट प्लेस में और आज छुटी का दिन था तो आज हम कुछ तुफानी करने वाले थे तो आज हम चले गए कनाट प्लेस में Museum of Illusions तो यहां पे कुछ अजीब और गरीब तरीके की फोटोग्राफी करके और कुछ अजीब और गरीब तरीके के प्लेसेज हैं जो कि कुछ इस तरीके के हैं आज हम इस तरीके की फोटोज, वीडियोज कुछ इलिजियन टाइप में क्रेट करने वाले थे तो नामी है Museum of Illusions तो इसी तरीके की यहां पे क्रेटिविटी हमारी होने वाली थी तो हमने एंट्री ले ली और अपने हाथ में लगवा लिया बैंड तो हमारे जो टिकेट थे वो चार लोगों के 2700 रुपे के पड़े थे और सबसे पहला जो हमने किया अक्टिविटि वो है रिवर्श रूम तो रिवर्श रूम इस तरीके का होता इस में एक Ootto है जिस फोटो कुछ इस तरीके की आती है सिम्पल कुछ इस तरीके का था और अब इस तरीके का गया तो उसके जब हम इस राश्ते पर चलते हैं नीचो को देखते हैं तो उसके बाद में ऐसा लगता है कि यह जो ड्रम है उपर से घूम रहा है यह रूप चुका है और हमारा जो रास्ता है वह घूम रहा है तो उससे बड़ा मज़ा आता है मतलब आसा लगता है इसके गिर जाएंगे हम हम इसके बाद में हम गये टिलट Its हैं इसके मिरर बश्रत हैं और इस शोठी चोठा आद्मी आ लगता है अपको बहुत बड़ा लग सकता है जैसे कि आप ये देख सकते है उसके बाद में आप ये देखिए कि ये बिखरी हुई चीजे क्या हो सकती है जब हम एक फोटो फ्रेम में इसको लेंगे तो आपकी आउकों का दोखा बिल्कुल हो जाएगा ऐसा लगए का जैसे हमने किसी कूरसी पर बिठाकर फोटो पिचवाया हुआ उसके बाद में कुछ ऐसी इमेजिस थी दो इमेजिस जो की देखने में छोटी और बड़ी लग रही है और जब हम इसको इसकी हिसाब से नापते हैं तो सबसे पहले हम जब हम इसको इसके उपर लगते हैं तो यह बराबर लगता है और जब हम इसको दूसरी इमेजिस पर भी लेगे जाते हैं तो इसमें भी यह बराबर फिट होता है तो देखने में तो छोटा और बड़ा लग रहा है लेकिन बराबर है और दूसरा आता है ये boxes ये छोटा लग रहा है और ये बड़ा लग रहा है और जब हम इसको इसके size से नापते हैं तो देगे हैं ये इस box पर रखते हैं इसके ऊपर ये ढखकन ये इसके बराबर है ठीक है उसके बाद में जब हम इस box के ढखकन पर भी इसको रखते हैं तो ये भी बराबर हो जाता है तो ये भी कुछ इस तरीकी का illusion से देखने में छोटे और बड़े लग रहे हैं लेकिन जब हम इसको measure करते हैं इसके इसाब से उसके बाद में ये आता है गाईस, इधर की साइट से तो ये एक प्रामिट की तरीके से लगता है, ट्राइंगल लगता है, और जब हम दूसरी तरफ से इसको देखते हैं, तो ये स्क्वायर की शेप ले लेता है, इमेज एक ही है, लेकिन जब हम इनको डिफरेंट हो जाती है यह भी एक इलुजन था तो इसका जो सर्फेस है वो बिल्कुल प्लेन है लेकिन इसमें क्यूब दिख रहे हैं वो एक लाइट के विज्वल्स के हिसाब से उसके बाद में बहुत सारे इलुजन थे जैसे कि यह है इसमें सरी सर दिख रहा है नीचे का हिससा गायब हो जा रहा है बड़ा मज़ा आया था इसकी फोटो बहुत अच्छे लग रही हैमें और यह भी एक इलुजन से यहां पे एक इमेजस है बहुत सारे हो पर दिख रहे हैं यह भी कुछ इस तरीक इक इमेजस बहुत सारी यहां पर एक्टिविटीज वाली थी इसके बाद यह फोटोग्राफिय तो कमाल कीते हैं ऐसा लग रहा था जैसे हम बिल्डिंग के ऊपर से हम लटका रहे हूं किसी को और लास्ट में जब आप इनके एलविजन से इंस्पार हो जाएं तो एक स्टोर है यहाँ पे कुछ अजीब वरीब की एक कि यहाँ पे चीज़े मिलेंगे आपको, को यहाँ पे आप लेसकते हैं जैसे कि यह लट्टव है और ये यह है कुछ इस तरीक के और ये पैंसिल है टेडी मीडी पैंसिल है इनके स्टोर में बहुत सारे बहुत सारे प्रोड़क्ट रखे हुए थे इलुजन्स के इसाब से जो कि गेमिंग वाले थे ज़्यादा दर और ये था ये कुछ गेम था जो कि हमारे यहां बन सकता है अगर आपको ये चाहिए तो आप मुझे बोल सकते हैं मैं आपको दे सकता हूँ ये वोडन का तो हमारा कामी है तो गाइस यहां पर हमें बहुत मज़ाया बच्चों को भी बहुत मज़ाया और आप हमारा यहां से जाने का टाइम हो चुगा था तो आप भी आ सकते हैं